ओम लंबोदरं परम सुंदरम एकदंतं रक्तांबरं त्रिनयनं परम पवित्रम उद्ददः दिवाकरनभो उज्ज्वल कांतिकांतं विघ्नेश्वरं सर्व सर्वविघ्नहरं नमामि विनायकः तुभ्यम। प्रिय मित्रों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel doctor H S Rawat और फेसबुक पे डॉक्टर एच एस रावत। मैं हूं आचार्य एच एस रावत और आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूं अगस्त का महीना रात के बारह बज के एक मिनट से मेष लगन में शुरू हो रहा है और मैंने लिखा है थंबनेल में 22 दिन लगातार आठ राशियों पर कष्ट और बाकी के जो अगस्त के दिन बचेंगे, आठ दिन नौ दिन जो बचेंगे, उनमें चार राशियों पर कष्ट रह जाएगा। ऐसा मैंने क्यों लिखा है? मैंने पीछे भी भविष्यवाणी करी थी, बड़ा उथल-पुथल रहने वाला है, बड़े हादसे हो रहे हैं। आपने देखा है कि जो भविष्यवाणी की थी वो सटीक हो रही है। कहीं रेल दुर्घटना हो रही है, कहीं आदमी गिर के मर रहे हैं, बसें खाइयों में गिर रही हैं, कहीं बच्चे डूब के मर रहे हैं, कहीं कुछ हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है। ये सब ग्रह गति का अंजाम होता है। तो मित्रों, आज मैं अगस्त महीने के अंदर उन आठ राशियों की जानकारी दूंगा और चार राशियों को कोई तकलीफ है नहीं, उसकी शुरुआत करते हैं। लेकिन आपको बता दूं, हमारी क्लासें अभी शुरू होंगी, एक अगस्त से शुरू होने वाली हैं, लेकिन किसी कारण अभी एक हफ्ते के लिए उनको टाला जा रहा है। एक हफ्ते के बाद में वो क्लासें शुरू हो जाएंगी, क्योंकि अभी पिछली जो क्लासेस हैं उनका भी कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है। तो आप अभी भी एडमिशन के लिए संपर्क कर सकते हैं। प्रश्न ज्योतिष की क्लासें होंगी। मित्रों, अब मैं आपको बताता हूं कि अगस्त का जो महीना है वो आपने देखा कि रात के बारह बजे से मेष लगन शुरू होगी और मेष लगन में लग्नेश मंगल गुरु के साथ बैठा हुआ है, सेकंड हाउस में बैठा। मंगल गुरु की युति बहुत सारी राशियों के लिए अच्छी नहीं आ रही है, बड़ी तकलीफ आ रही है, यहाँ पर बहुत परेशानियां आ रही हैं। अब मैं आपको ये जानकारी देता हूं कि इसका दुष्परिणाम क्या होने वाला है। मेष राशि का स्वामी मंगल है, वो बृहस्पति के साथ बैठा हुआ है और केंद्र खाली है पूरा की पूरा।
खाली सूर्यदेव बैठे हुए हैं एक, और ये पंद्रह तारीख को यहाँ से निकल जाएंगे, सोलह तारीख को, सोलह तारीख की शाम को निकल जाएंगे यहाँ से। तो सब उथल-पुथल होने वाला है। इसका मतलब मेष राशि वाले सब उथल-पुथल हो जाएंगे। अब हम वृष राशि की अगर बात करें तो वृष राशि वालों को बचाव है, उनको किसी प्रकार की तकलीफ इसलिए नहीं होगी कि वृष राशि में स्वयं बृहस्पति विराजमान है, इसलिए वृष राशि वालों को टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। मिथुन राशि की बात करूंगा मैं। मिथुन राशि के अंदर केंद्र के अंदर राहु केतु बैठे हुए हैं, पार्श्विक योग बना हुआ है। तो पहली राशि है मेष, और ये मेष राशि वाले 22 अगस्त तक परेशान रहेंगे। वो इसलिए परेशान रहेंगे कि यहां पर भी पार्श्विक योग बना हुआ है, और फिर 22 अगस्त को बुध बकरी होकर के कर्क में आ जाएगा, केंद्र में आएगा। तो ये 22 दिन से जो चल रहा था परेशानी भरा फेस वो निकल जाएगा, कहीं ना कहीं जो दिक्कतें चल रही हैं वो हट जाएंगी। कर्क में अभी सूर्य है, यहां भी पार्श्विक योग है। मेष में भी केंद्र में ही सूर्य है, पार्श्विक योग है। कर्क में भी पार्श्विक योग है, मिथुन के अंदर भी पार्श्विक योग है, राहु केतु बैठे हुए हैं, पापी ग्रह बैठे हुए हैं, कोई केंद्र में शुभ ग्रह नहीं है। सूर्य यहां से चेंज होकर के अपनी राशि में चला जाएगा 16 जुलाई को, 16 अगस्त को, और बुध बकरी होकर के कर्क में आएगा, तो 22 अगस्त को आएगा वो। और 22 अगस्त तक मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, ये तीनों राशियां उतार चढ़ाव में बनी रहेंगी। सिंह राशि वालों को कोई टेंशन नहीं है। सिंह राशि में स्टार्टिंग में सूर्य और बुध की सिटिंग है, अच्छा है, और शुक्र और बुध युति केंद्र में है, मंगल और गुरु की युति केंद्र में है, केंद्र में शनि राजयोग बना के बैठा है, तो यहाँ सिंह वालों के लिए दिक्कत नहीं है, वृष वालों के लिए सिंह, सिंह दिक्कत नहीं है। अब हम कन्या की बात करेंगे। कन्या राशि का स्वामी बुध 22 अगस्त को वो बकरी होकर के लाभ स्थान पे आएगा के और राशि के अंदर केतु बैठा हुआ विराजमान है, तो कन्या राशि वालों को भी उथल-पुथल का सामना करना पड़ना। चोट एक्सीडेंट से सावधान रहना, आपको पहाड़ों की यात्रा नहीं करनी है, गाड़ी तेज नहीं चलानी है, बाइक तेज नहीं चलानी है। कन्या वालों के सिर पर केतु बैठा हुआ है, बहुत तकलीफ है, तो यहां पर भी उथल-पुथल रहने वाली है। तुला राशि का स्वामी शुक्र लाभ स्थान पर है, वो लाभ स्थान पर रहेगा, फिर वो नीच हो जाएगा 24 अगस्त को। तुला के अंदर बाईस अगस्त का खूब फ्लक्चुएशन है, उतार चढ़ाव रहेगा फुल। तो इसका मतलब आपको भी बड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है। वृश्चिक राशि वाले जो हैं, उसका स्वामी मंगल है वृश्चिक राशि का, ये तो केंद्र में बैठा हुआ है, गुरु के साथ बैठा है। वृश्चिक राशि वाले खुश रहें, उनको कोई दिक्कत नहीं है। धनु राशि की अगर हम बात करेंगे, धनु राशि के अंदर भी उतार चढ़ाव है। धनु राशि के अंदर भी केंद्र में राहु केतु बैठे हुए हैं, कोई भी शुभ ग्रह भी इस पूरे अगस्त के महीने में आने वाला है नहीं। तो ये जो चार राशि मैंने बताई आपको, इनमें बड़ी परेशानी है, इनमें दिक्कतें का सामना आपको करना ही पड़ेगा, बहुत परेशानी आ रही है इनके अंदर। मकर राशि की बात करेंगे, यहाँ पर भी अभी 16 जुलाई तक सूर्य है और सूर्य आगे निकल जाएगा, मृत्यु स्थान में चला जाएगा। 22 अगस्त को मृत्यु स्थान से बुध बकरी होकर के होगा, तो 22 अगस्त तक मकर राशि वालों को परेशानी रहेगी। एक, चार, सात और दस मेष राशि, कर्क राशि, तुला राशि और मकर राशि, इन चार राशि वालों को 22 अगस्त तक बहुत तकलीफ है। और फिर 22 अगस्त को इनके केंद्र के अंदर बुध आ जाएगा, तो इनको थोड़ा रिलीफ मिलेगा, 50% रिलीफ आ जाएगा। और जो बाकी मैंने बताई हैं तीन, छः, नौ, ये जो राशियां हैं इनका पूरा महीना जो है वो बिगड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं उसमें दिक्कत है। और जो दो, पाँच, आठ और ग्यारह यानी धनु राशि की बात करूंगा, धनु राशि वालों को ज़्यादा खतरा नहीं है कि उनका राजयोग बना हुआ है, उनका शश नाम का महापुरुष राजयोग बना हुआ है, उनका तो अच्छा चलता रहेगा। अगली राशि हमारे पास मीन। मीन राशि के अंदर भी राहु बैठा हुआ है। मीन राशि के ऊपर शनि की साढ़े साती भी चल रही है, कुंभ राशि पर शनि की साढ़े साती चल रही है, मकर राशि पर उतरती हुई चल रही है, मीन राशि पर चढ़ती हुई साढ़े साती चल रही है, इनके विवाह स्थान पर केतु बैठा हुआ है, तो यहाँ फ्लक्चुएशन है, उतार चढ़ाव बना हुआ है। तो मीन राशि वालों को अभी पूरे महीने ऐसे ही चलाएगा, टेंशन्स में चलता रहेगा, तनाव में चलता रहेगा। तो तीन, छः, नौ और बारह इन राशियों का पूरा महीना अगस्त का उतार चढ़ाव में जाएगा, तनाव में जाएगा, टेंशन में जाएगा, बीमारी में जाएगा, परेशानी में जाएगा। मेष, कर्क, तुला और मकर राशि, ये चार राशि वालों के लिए 22 अगस्त का जो महीना है, बाईस अगस्त तक ये जो 22 दिन है, ये कहीं ना कहीं तकलीफ भरे रहेंगे। और दो, पाँच, आठ, ग्यारह राशि वालों के लिए उत्तम है, उनको दिक्कत आने वाली नहीं है। तो ये था राशियों का फलादेश। डिटेल जानकारी के लिए आप हमें Appointment लेकर के मिल सकते हैं, Kundli दिखा सकते हैं, Kundli बनवा सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। अब मैं आपसे आते रहता हूँ, नमस्कार। और मुझे संपर्क करने के लिए, vaastu विजिट कराने के लिए, पूजा पाठ के लिए, सावन का महीना चल रहा है तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं, अभिषेक कराने के लिए भी संपर्क कर सकते हैं।
हमारा Delhi का पता है Maharsihi Parashar Jyotish Vidhyalay, C nine Mahindra park, Pankha road, near Janakpuri, C one bus stand, new Delhi five nine. हमारा Delhi का नंबर है nine eight triple one double four one five six, nine two one double two nine six zero nine zero. हमारा Mumbai का नंबर है nine eight two zero double one double four two nine. हमारा नोएडा का नंबर है double nine double nine eight nine six zero nine zero. हमारी ईमेल आईडी है I N at the rate astro hub world dot com. हमारी वेबसाइट है W W dot doctor H S Rawat dot com. Appointment लेने के लिए संपर्क करें nine eight triple one double four one five six. धन्यवाद।